दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी को हमारे चैनल पर। तो दोस्त, कुछ कैंडिडेट के लिए यहाँ पर अच्छी खबर है और कुछ कैंडिडेट के लिए बुरी खबर भी है। दोस्त, जैसा कि आप सबको पता है कि राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग की ओर से 2019 में अमीन की वैकेंसी निकाली गई थी, लेकिन सीट फुलफिल न होने के कारण जो कैंडिडेट बिलो पॉइंट है, यानी जिनका मार्क्स कम है, उनके लिए राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग की ओर से Waiting लिस्ट बनाया जा रहा है। और वेटिंग कैंडिडेट के लिए अच्छी खबर है। वही अगर बात करें तो नए कैंडिडेट के लिए बुरी खबर भी है। जैसे 2019 और 20 डिप्लोमा कैंडिडेट के लिए बुरी खबर यहाँ देखने को मिल रही है, क्योंकि जो कैंडिडेट 2019 में वेटिंग में रह गए थे, मतलब बिलो पॉइंट था, उनके लिए अच्छी खबर ये है कि उनको Waiting लिस्ट बनाकर राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग की ओर से नौकरी दे दी जाएगी। लेकिन वही एक तरफ 2019 और 20 डिप्लोमा कैंडिडेट के लिए काफ़ी बुरी खबर साबित हो रही है, क्योंकि उनके लिए फिर कोई ऐसा कोई मौका नहीं मिलने वाला है जिससे कारण कि वो lrc amin में वो जॉब कर सके। लेकिन वही आपको बता दी, बड़ी खबर आ रहा है। आपको बता दूं कि 2019 और 20 का जो डिप्लोमा कैंडिडेट हैं वो अपना जॉब के लिए, मतलब अमीन के पद के लिए एलआरसी ऑफिस जाने का ऐलान किया और उन लोगों ने राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग की ओर से अमीन के पद पर न्यू रिक्रूटमेंट निकलवाने का भी प्लान सोचा है। तो 19 और 2020 कैंडिडेट आज पटना एलआरसी ऑफिस पहुंचेंगे और अपना मांग रखेंगे कि हम लोग को भी जॉब का मिलना चाहिए, जॉब मिलना चाहिए और इसके लिए न्यू विज्ञापन आना चाहिए, तब हम लोग के लिए अच्छी खबर है। लेकिन वही बात करें, अगर वेटिंग कैंडिडेट को लिस्ट बनाकर जॉब दे दिया जाता है तो उनके लिए बड़ी खबर है, खुशी की खबर है, और यहाँ पर 19-20 नए कैंडिडेट के लिए बुरी खबर है। अगर वही न्यू विज्ञापन निकाल दिया जाता है तो सबके लिए अच्छी खबर है, फिर से सब लोग फॉर्म अप्लाई करेंगे। लेकिन वही जिनका मार्क्स कम है उनके लिए फिर बुरी खबर आ जाएंगी। लेकिन देखना ये है कि अब होता क्या है। आपके मन में विचार क्या है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि क्या Waiting लिस्ट को लेना चाहिए, उनको जॉब देना चाहिए, या फिर नए कैंडिडेट जो कि 2019 और 20 में पास किए हैं उनके लिए न्यू विज्ञापन निकालना चाहिए। आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि Waiting लिस्ट को लेना चाहिए या फिर न्यू विज्ञापन निकालना चाहिए। आप ज़रूर अपना राय विचार व्यक्त करें। और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको जेई से रिलेटेड आपको इस चैनल पर न्यूज़ प्रोवाइड होते रहेगा। चलिए हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद।